तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जन्म के समय आपको कितना रुपया दिया जाएगा, दो हज़ार रुपये और पाँच हज़ार रुपये, यानी चौबीस और पच्चीस में अब पाँच हज़ार रुपया कर दिया गया है। अब ये वर्तमान में अभी आपको कितना रुपया मिल रहा था, दो हज़ार, लेकिन अब पाँच हज़ार मिलेगा दो हज़ार चौबीस पच्चीस में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है एक वर्ष के समस्त टीकाकरण पूर्ण होने पर आपको हज़ार दिया जाता था, लेकिन अब आपको दो हज़ार रुपये मिलेगा। तो ये कौन सी योजना है जिसके थ्रू आपको ये पच्चीस हज़ार रुपये मिलने वाले हैं? तो ये कौन सी योजना है? देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है कक्षा एक में प्रवेश कितने रुपए और छः में प्रवेश, नौ में प्रवेश तीन हज़ार, पाँच हज़ार कर दिया गया है। तो ये आपको कौन सा कौन सी योजना के थ्रू आपको इतना पैसा मिला मिलेगा, ये पच्चीस हज़ार रुपये आपको कैसे मिलेगा? तो ये वीडियो आपको अंत तक देखना पड़ेगा, तभी आप ये समझ पाएंगे कि भाई आपको ये पच्चीस हज़ार रुपया कैसे मिलेगा। ये वाला पच्चीस हज़ार, पहले पंद्रह हज़ार था लेकिन अब पच्चीस हज़ार मिलेगा, पाँच हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार, सात हज़ार। तो चलिए देर ना करते हुए हम लोग चलते हैं सीधे वेबसाइट पे। तो यहाँ पे आ जाना है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं महिला एवं बाल विकास उत्तर प्रदेश सरकार। तो यहाँ पे मुख्यमंत्री कन्या sumangala Yojana के थ्रू आपको ये पैसा मिलने वाला है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ है योजना नवीन योजना राशि का क्रियाविन्यास एवं प्रत्येक चरण में दस्तावेज कम किए गए हैं, दस्तावेज कम किए गए हैं। तो कौन से दस्तावेज कम किए गए हैं, चलिए फटाफट से हम लोग देख लेते हैं। और यहाँ पे आपको कितने कितने रुपए मिलने वाले हैं सारा कुछ यहाँ पे हम लोग जानेंगे। और यहाँ पे ये देखिए कन्या sumangala Yojana क्या है उसके बारे में भी बताया गया है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर कितने दस्तावेज कम किए गए हैं जिससे आप लाभ ले सकते हैं, तो यहाँ पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड करेंगे और यहाँ पर देखेंगे। तो चलिए यहाँ पे सिंपली से ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे चलिए आ चुके हैं हम लोग। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, मुख्यमंत्री जी की घोषणा के क्रम में मुख्यमंत्री कन्या sumangala Yojana की धनराशि में वृद्धि किए जाने तथा आवेदन पत्र हेतु कथा अभिलेख की संख्या कम करने व योजना के आवेदन पर क्षेत्रीय कार्मिकों आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री के माध्यम से भरवाए जाने के संबंध में, ठीक है दोस्तों। तो अब आपको किन से मिलना है, सीधे सीधे आपको आंगनबाड़ी से कार्यकर्त्री से मिलना है और उनसे बोलना है कि मेरा जो फॉर्म है वो आपको कन्या sumangala Yojana में आपको भरवाना है, ठीक है। अब भरवाने के बाद दोस्तों जब आप लोग ये फॉर्म भरवा देंगे तो अब आपको पैसे मिलेंगे। तो देखिए दोस्तों, जन्म के टाइम आपको पहले दो हज़ार मिलते थे, लेकिन अब पाँच हज़ार मिलेंगे जन्म के टाइम। तो ये सारा कुछ यहाँ पर देखिए दोस्तों, पहले पंद्रह हज़ार थे लेकिन अब बढ़ाकर जो धनराशि है वो पच्चीस हज़ार कर दी गई है। ये देखिए पच्चीस हज़ार कर दी गई।
ठीक है, कुल यहाँ पे पहले पंद्रह हज़ार थी लेकिन अब पच्चीस हज़ार कर दी गई है। ठीक है, तो अब आप किस प्रकार से यहाँ पर इसको भरवाएंगे फार्म, तो आपको सीधे सीधे कहाँ जाना है, अब आपकी जो भी कार्यकर्त्री हैं यानी जो भी आंगनवाड़ी हैं, जो भी कार्यकर्त्री, उनसे मिलना है सीधे और उनसे कहना है कि भाई मेरा जो फॉर्म है कन्या sumangala Yojana में आप लोग मेरा फॉर्म भरवा दें। तो यहाँ पर आपकी जो भी कार्यकर्त्री रहेंगी, जो भी आपकी आंगनवाड़ी रहेंगी, वो हंड्रेड परसेंट आपका फॉर्म भरवाएंगी। और अगर नहीं भरवाती हैं तो आप लोग कहीं भी शिकायत भी कर सकते हैं, ऑनलाइन शिकायत कर सकते हैं, ऑनलाइन पोर्टल से शिकायत कर सकते हैं। यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो अगर आप आसानी से भरवाना चाहते हैं तो आप सीधे सीधे जाएंगे और जनसेवा केंद्र से भी भरवा सकते हैं। I hope दोस्तों आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। कैसी लगी जानकारी, और अधिक जानकारी के लिए आप सीधे जाएंगे अपनी आंगनबाड़ी के पास और उनसे पूरी जानकारी लेंगे और फटाफट से आप ये वाला फॉर्म भरवा देंगे। I hope कैसी लगी जानकारी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों। ऐसी ही रोचक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।